उत्तर प्रदेश के परिषदीय प्राथमिक विद्यालयों में वर्ष 2022 में प्राथमिक स्तर की शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी कराने के क्रम में अभ्यर्थियों का रिप्रेजेंटेटिव ग्रुप सभी दलों से मिलकर के उनके मैनिफेस्टो यानी कि घोषणा पत्र में ये शामिल कराने की कोशिश कर रहे हैं कि आने वाली सरकार पहले कैबिनेट मीटिंग में एक महीने के अंदर ये फैसला लेगी कि शिक्षक भर्ती 2022 में विज्ञापन जारी करे संतानवे हज़ार पदों पर। अब इन सब में एक नया विवाद जुड़ गया है बीएड और बीटीसी को लेकर के। इसके अलावा academic merit को लेकर भी कुछ विवाद चल रहा है। इसके अलावा अब बीटीसी वाले अभ्यर्थी बीटीसी के नेता का ही विरोध कर रहे हैं और बीएड वाले बीएड आपस में ही लड़ रहे हैं। क्या है पूरा मामला, इसे जानना आपके लिए बेहद जरूरी है। और ये वर्ष 2022 का जो विधानसभा चुनाव हो रहा है, इस पे न सिर्फ उत्तर प्रदेश के अभ्यर्थियों की नज़र है बल्कि पूरे देश भर के बीटीसी और बीएड अभ्यर्थियों की नज़र है। और राजस्थान से माननीय जोधपुर हाईकोर्ट के द्वारा जो बीएड के खिलाफ फैसला दिया गया और हिमाचल प्रदेश में जिस प्रकार से माननीय कोर्ट ने अपने ही फैसले पर रोक लगा दी है, उन सब के बाद से अब वहां के जो भी माहौल थे अब उत्तर प्रदेश में बनने लगे हैं। क्या है इसका प्रमुख कारण, आपको जानना बेहद जरूरी है, अंत तक बने रहिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीरज और आप देख रहे हैं career bit यूट्यूब चैनल। अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि आखिर ऐसा क्या हुआ कि डीएलएड वाले अभ्यर्थी डीएलएड को रिप्रेजेंट करने वाले नेताओं का ही विरोध कर रहे हैं। आप स्क्रीन पर एक ज्ञापन की कॉपी देख पा रहे होंगे जो कि अभ्यर्थियों के द्वारा विभिन्न विपक्षी दलों को दिया गया है। आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, इसमें विषय लिखा गया है प्रदेश के अंदर बेसिक शिक्षा विभाग में शिक्षक पात्रता उत्तीर्ण शिक्षक अभ्यर्थियों की लिखित परीक्षा सुपर टेट का उल्लेख घोषणा पत्र में कराए जाने के संदर्भ में। अगर इसका मोटा मोटी मैं सार आपको बताऊं तो ये इसमें मेंशन किया गया है कि प्रदेश की वर्तमान सरकार के द्वारा शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी नहीं किया गया, परंतु प्रत्येक वर्ष लगातार पाँच वर्षों तक प्रदेश में डीएलएड और बीएड में चार लाख छात्रों को प्रशिक्षण दिया गया, जिसमें लगभग बीस लाख प्रशिक्षित शिक्षक पात्रता परीक्षा उत्तीर्ण करके लिखित परीक्षा देने के लिए प्रतीक्षारत हैं। महोदय, आपसे निवेदन है कि शैक्षिक गुणांक पर भर्ती ना करा करके लिखित परीक्षा सुपर टेट करा करके उसके प्राप्तांक के आधार पर भर्ती कराने की प्रक्रिया का उल्लेख अपने घोषणा पत्र में करने की कृपा करें। यही पूरा सोशल मीडिया साइट्स पर वायरल हो रहा है, जिसके बाद से डीएलएड अभ्यर्थी डीएलएड के रिप्रेजेंटेटिव का ही विरोध करने लग रहे हैं। मामला ये था कि डीएलएड छात्र नहीं चाहते हैं कि academic merit हटाई जाए, और जिस प्रकार से डीएलएड के रिप्रेजेंटेटिव के द्वारा विभिन्न दलों को ये ज्ञापन दिया जा रहा है, इसके बाद से पूरा आक्रोश उन डीएलएड के रिप्रेजेंटेटिव के खिलाफ अभ्यर्थियों का बना हुआ है कि यहाँ पर जो मेंशन उनके द्वारा कराया गया कि सुपर टेट के आधार पर यहाँ पर शैक्षणिक गुणांक यानी academic merit का जिक्र नहीं किया गया था, जिसके बाद से ये मामला पूरा सोशल मीडिया पर छाया हुआ है और अभ्यर्थी एक दूसरे का ही विरोध कर रहे हैं कि सुपर टेट के बेस पर नहीं बल्कि एकेडमिक और सुपर टेट के बेस पर होना चाहिए। जिस प्रकार से अभी वर्तमान में प्रक्रिया है चालीस प्रतिशत एकेडमिक और साठ प्रतिशत सुपर टेट का।
इन सब के बाद से रिप्रेजेंटेटिव ने भी पूरे मामले की गंभीरता को समझा और उन्होंने ज्ञापन को फिर से एडिट करवाया है। आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, अब इसका विषय कर दिया गया है प्रदेश के अंदर बेसिक शिक्षा विभाग में लिखित परीक्षा सुपर टेट के प्राप्तांक एवं शैक्षणिक प्राप्तांक के गुणांक पर संतानवे हजार प्राथमिक शिक्षक भर्ती का उल्लेख घोषणा पत्र में कराए जाने के संदर्भ में। अब यहाँ पर एडिट करके एकेडमिक गुणांक को भी वेटेज देने की बात कही गई है, जो कि पहले नहीं दी गई थी। अभ्यर्थी यही दावा कर रहे हैं कि, कि जहाँ जहाँ पर ज्ञापन दिया गया है, अगर उसी पर विचार विमर्श करके अगर घोषणा पत्र में शामिल कराया दिया जाता है तो निश्चित तौर पर एक गलत संदेश जा रहा है कि एकेडमिक मेरिट हटाने की बात हो रही है। और यहाँ पर चूंकि डीएलएड रिप्रेजेंटेटिव के द्वारा बीएड का जिक्र किया गया, इसका भी अभ्यर्थी लगातार विरोध कर रहे हैं कि बीएड अभ्यर्थियों के खिलाफ डीएलएड अभ्यर्थियों को लड़ाई करनी चाहिए, ऐसा डीएलएड अभ्यर्थियों के द्वारा कहा जा रहा है। अब बात कर लेते हैं कि राजस्थान, हिमाचल प्रदेश, पश्चिम बंगाल, बिहार और ऐसे तमाम राज्य जहां पर पहले से बीएड और बीटीसी का विवाद चल रहा है, वो सभी अभ्यर्थी उत्तर प्रदेश के डीएलएड अभ्यर्थियों की तरफ उम्मीद की नज़र से क्यों देख रहे हैं। जैसा कि आपको ज्ञात होगा कि पंजाब में अभ्यर्थियों के द्वारा वहां पर धरना प्रदर्शन किया गया था ताकि केंद्र सरकार माननीय जोधपुर हाईकोर्ट के फैसले के आधार पर या फिर उसके खिलाफ माननीय सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा ना खटखटाए बीएड अभ्यर्थियों को प्राथमिक शिक्षक भर्ती में पात्र मानने के क्रम में। और जैसा कि आपने देखा कि हिमाचल प्रदेश में माननीय शिमला हाईकोर्ट के द्वारा जोधपुर हाईकोर्ट के फैसले के आधार पर, जो पहले उन्होंने बीएड को पात्र माना था, जोधपुर हाईकोर्ट के फैसले के आधार पर उन्होंने अपने ही फैसले पर रोक लगा दिया, उस पर स्टे दे दिया और बीएड अभ्यर्थियों को प्राथमिक शिक्षक भर्ती के लिए अब पात्र नहीं माना है माननीय शिमला हाईकोर्ट के द्वारा। तो कुल मिलाकर के अभ्यर्थी इस वजह से उम्मीद से देख रहे हैं क्योंकि जो इस समय भारतवर्ष में केंद्रीय शिक्षा मंत्री जी हैं श्री धर्मेंद्र प्रधान जी, वह उत्तर प्रदेश के चुनाव प्रभारी बनाए गए हैं बीजेपी पार्टी की तरफ से। तो इस वजह से अभ्यर्थी उत्तर प्रदेश में अभ्यर्थियों पर दबाव बना रहे हैं कि यहाँ पर चूंकि वर्ष 2022 का चुनाव होने वाला है और इस वजह से लेकर के पूरा मामला गरमाया हुआ है। और जिस प्रकार से उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में प्रदेश की वर्तमान सरकार के द्वारा जो गड़बड़ियां की गई थी उसका व्यापक असर देखने को मिला है और जो पिछड़े नेता हैं वो लगातार पार्टी से हट करके दूसरी पार्टी में जा रहे हैं, जिसका पार्टी को बहुत खामियाजा भुगतना पड़ेगा आने वाले विधानसभा चुनाव में। इस वजह से शिक्षक भर्ती मुद्दे और ऐसे तमाम मुद्दे जो विभिन्न राज्यों में उठ चुके हैं विवाद को लेकर के, प्राथमिक शिक्षक भर्ती में एलिजिबिलिटी को लेकर के, इस कंडीशन में अब केंद्र सरकार या फिर केंद्रीय शिक्षा मंत्री ऐसा कोई भी कदम नहीं उठाना चाहेंगे ताकि उत्तर प्रदेश में स्थिति और ज़्यादा खतरनाक हो वर्तमान सरकार के लिए। इस वजह से अभ्यर्थी कह रहे हैं कि आप अगर उत्तर प्रदेश में माननीय केंद्रीय शिक्षा मंत्री जो कि चुनाव प्रभारी बनाए गए हैं उनके समक्ष अगर बीएड और डीएलएड विवाद को रखेंगे और ये स्पष्ट करेंगे कि माननीय जोधपुर हाईकोर्ट और माननीय शिमला हाईकोर्ट के द्वारा स्पष्ट शब्दों में आदेश दे दिया गया है कि बीएड अभ्यर्थी प्राथमिक शिक्षक भर्ती में पात्र नहीं है, साथ ही साथ एनसीटी के 28 जून 2018 के नोटिफिकेशन को भी माननीय जोधपुर हाईकोर्ट ने रद्द कर दिया है, तो फिर केंद्रीय शिक्षा मंत्री स्पष्ट इसके संदर्भ में कोई फैसला ले सकते हैं और एनसीटी को गाइडलाइन जारी कर सकते हैं ताकि वह एनसीटी अपने 28 जून 2018 के नोटिफिकेशन को रद्द करने का एक नोटिफिकेशन जारी कर पाए। इसी वजह से सभी राज्यों के अभ्यर्थी अब उत्तर प्रदेश में डीएलएड अभ्यर्थियों पर दबाव बना रहे हैं ताकि यहाँ पर यह मुद्दा उठाया जाए। जिस प्रकार से अन्य राज्यों में डीएलएड और ईटीटी, पंजाब में ईटीटी बोला जाता है, जेबीटी और बीएसटीसी अभ्यर्थियों के द्वारा प्रत्येक राज्य में वो अपने सरकार और प्रतिनिधियों से मिलकर के इस मुद्दे को उठा रहे हैं कि केंद्र सरकार माननीय जोधपुर हाईकोर्ट के फैसले के खिलाफ माननीय सुप्रीम कोर्ट में याचिका दाखिल ना करे। यही मामला उत्तर प्रदेश में भी उठाने की मांग राजस्थान के अभ्यर्थियों के द्वारा की जा रही है। इस पूरे मामले को आप किस नज़रिए से देखते हैं, कमेंट करके जरूर बताइएगा और ऐसे ही महत्वपूर्ण अपडेट के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।